Hello students, welcome here again on my channel JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. एक बार फिर इस चैनल पर आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो अकाउंटेंसी से रिलेटेड है वो डिस्कस करने वाला हूं, which comes under subsidiary books, that is petty cash book. Petty cash book से रिलेटेड एक बात मैं आपको बता दूं कि मैंने इसी चैनल पर, जैसे यहां पर ये वीडियो नंबर 26 है, ऐसे ही वीडियो नंबर 24 इस चैनल पर है, आप उसको देखिए, उसमें मैंने डिटेल में सब्सिडरी बुक्स के बारे में बताया है। बट सब्सिडरी बुक्स में एक बुक आती है petty cash book, उसके बारे, उसके फॉर्मेट के बारे में मैंने सारा डिटेल वीडियो नंबर 24 में बताया। आज हम बात करेंगे petty cash book के जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आती हैं, जो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होते हैं, उनको कैसे सॉल्व करते हैं, जो फॉर्मेट है उनको यूज कैसे करते हैं petty cash book के। Today we are going to discuss about numerical problems of petty cash book, imprest system of petty cash book in both types, either it is simple petty cash book or analytical or columnar petty cash book. तो बात करते हैं आज के टॉपिक पर। Let's move ahead with me to understand this topic and make it easy. Yes student, petty cash book के बारे में मैंने बताया, फिर भी जल्दी जल्दी देखते हैं। Petty cash book deals with petty expenses. Petty expenses means small amount of expenses, जिनकी जो अमाउंट है वो कम है। Petty expenses, expenses like कौन कौन से petty expenses हो सकते हैं, जैसे postage expenses, stationery, refreshment, cartage, carriage, coolie hire, petty repair जो छोटी मोटी मरम्मत होती है, कन्वेंस में bus fare, rickshaw charges, auto charges, ये सब आ जाएंगे। ये सब के सब petty expenses हैं। All these expenses are included in under petty as a petty expenses in petty cash book. As such transactions are many but small in amount. ऐसी जो लेन देन होते हैं ना बिजनेस में, बहुत सारे होते हैं गिनती में, पर अमाउंट कम होता है। अब सोचो अगर ये सारे एक्सपेंसेस चीफ कैशियर जो हेड कैशियर कैश बुक को मेंटेन करता है तो ये वो करे तो उस पर काम का बर्डन बढ़ जाता है। To avoid such burden, to make the content quite easy in practical form, a petty cashier is appointed in the business enterprises. एक petty cashier लगा दिया जाता है, वो जो petty expenses होते हैं उन सबको मेंटेन करता है। किसमें मेंटेन करता है? दो टाइप की petty cash book है। One is simple petty cash book, second one is analytical और columnar petty cash book. Clear?
Next one, imprest system of petty cash book, ये क्या है? That's very important. वो जो petty cashier है वो कैसे मैनेज करता है खर्चों को, जो petty expenses होते हैं उसके लिए petty cash book में जो सिस्टम अडॉप्ट किया जाता है उसको imprest system of petty cash book कहते हैं। Imprest means advance given to a person, किसी व्यक्ति को एडवांस में कुछ दे देना। और petty cash book में किसको क्या एडवांस देते हैं वो मैं बता रहा हूं। Here petty cashier is given advance in the beginning of the period by head और चीफ कैशियर। जो ऑफिस का मेन कैशियर होता है, जो कैश बुक को मैनेज करता है, वो petty cashier को कुछ रकम एडवांस में देता है किसी खास पीरियड के लिए, वो हफ्ता भी हो सकता है, it can be a month और इवन 15 डेज। वो जो एडवांस अमाउंट दिया जाता है that is imprest amount. वो क्या करता है फिर petty cashier, he incurs the expenses from that amount. वो सारे खर्चे जो petty expenses होते हैं उसी अमाउंट में से करता है जो उसको हेड कैशियर से मिलते हैं एक फिक्स पीरियड के लिए। At the end of that period he produced the record to chief cashier and reimbursed all the amount that he spent as petty cashier. Yes, तो इसका मतलब क्या हुआ, जब वो पीरियड जिसकी मैंने बात की थी, एक हफ्ता और 15 डेज और 1 मंथ, जब वो खत्म हो जाता है, वो अपनी petty cash book को चीफ कैशियर या हेड कैशियर के पास लेकर जाता है, जो मेन कैश बुक को मैनेज करता है। वो देखता है कि उसने इतने पैसे खर्च कर दिए, जितने भी पैसे उस पीरियड के दौरान उसने खर्च कर दिए होते हैं दिए गई अमाउंट में से, उसको वो रीइम्बर्स्ड कर लेता है। रीइम्बर्स्ड का मतलब उसको वो पैसे मिल जाते हैं, समझ लगा, जो उसने एज ए petty cashier खर्च किए थे। तो एक बात साफ है, जब उसको वो पैसे मिलेंगे उसके पास दोबारा से फिर वही अमाउंट बन जाएगी जो हेड कैशियर किसी भी पीरियड के शुरुआत में उस petty cashier को देता है। That is imprest system of petty cash book. इस तरह से हर मंथ या हर उस पीरियड के दौरान ये सिस्टम कैश देना, petty cashier के द्वारा उसको खर्च करना चलता रहता है। That is imprest system of petty cash book. Yes students, format के बारे में मैंने बताया, मैंने उस वीडियो में भी डाला है जो वीडियो नंबर 24 है, उसमें आप देख सकते हो इसी चैनल पर। फिर भी जल्दी जल्दी देखते हैं। Specimen of simple petty cash book, दो तरह की petty cash book है, उसमें कैश रिसीव्ड फर्स्ट कॉलम, जो petty cashier को कैश रिसीव होगा वो इस कॉलम में हेड कैशियर से जो मिलेगा, cash book folio, cash, cash book का पेज नंबर लिखा जाएगा, डेट, पार्टिकुलर्स, इसमें डिटेल आएगी, पैसे कहां से मिले, कैसे मिले, किस पर खर्च किए, वोचर नंबर, ये बेसिक सोर्स डॉक्यूमेंट होता है जिससे petty cashier रिकॉर्ड करता है कि खर्चे हुए कैसे हैं। वोचर के बारे में डिटेल में पहले बात कर चुका हूं उसी वीडियो में। टोटल पेमेंट यहाँ पे जैसे डॉलर लिखा है, जब हम भारत की बात करते हैं, in India our currency is rupees, so we can say the total payment in rupees.
Specimen of analytical petty cash book. अब एनालिटिकल की फॉर्मेट देखो, सेम है बिल्कुल, cash received, cash book folio, date, particular voucher number, total payment, यहां तक सारे के सारे कॉलम सेम। एक बात और बताता हूं, बहुत सी बुक्स में, और वो सही भी हैं, एक कॉलम यहां पर वाउचर नंबर के साथ या डेट से पहले एक कॉलम होता है, that is ledger folio. इसमें भी डाल सकते हैं वो लेजर फोलियो का कॉलम, और लेजर फोलियो का कॉलम यहां भी होता है। समझ लगा? क्योंकि petty cash book से हमने लेजर में पोस्टिंग करनी होती है तो लेजर का वो पेज नंबर यहां पर लिखा जाता है। You will see this type of column in your books. Okay, अब आप सोच रहे होगे एनालिटिकल petty cash book में ये कॉलम क्या है? Postage, stationery, travelling expenses, sundry expenses, office expenses, then remarks. इनकी बात बताता हूं। ये जो खर्चे petty cashier करता है उनको क्लासिफाइड कर दिया जाता है, पर ये जो हेडिंग्स हैं ये ऐसे हो जरूरी नहीं है, हर क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा, हर बिजनेस पे डिपेंड करता है कि वहां किस टाइप के खर्चे होते हैं, उतने टाइप के कॉलम बना लिए जाते हैं। जनरली जब हम इस लेवल पे बात कर रहे हैं, जब हम बुक्स पे क्लासेस में बना रहे हैं, तो पांच से सात कॉलम बना लिए जाते हैं एक्सपेंसेस को देख के। जो एक्सपेंसेस हमारे बनाए हुए कॉलम में नहीं आते तो वो डाल दिए जाते हैं एज ए sundryexpenses और मिसलेनियस एक्सपेंसेस। मान लो पेटी रिपेयर हो, छोटी सी मरम्मत करवाई, अब इसमें वो है नहीं जो हमने हेडिंग बनाया, तो हम उसको sundryexpenses में डाल देंगे। तो सारे के सारे जो petty expenses हैं उनको क्लासिफाइड कर लिया जाता है, जो किसी में भी नहीं आता वो सन्ड्री में डाल देते हैं। बस यही फर्क है कि इसमें हर एक्सपेंसेस जो है टोटल पेमेंट के बाद उस खर्चे की, क्लियर, उसका विश्लेषण कर दिया जाता है वो किस टाइप का एक्सपेंसेस है, ताकि बिजनेस को पता चल सके कि उसके जो petty expenses हैं वो किस हेड में कितने ज्यादा या कम है। क्लियर? तो जिस बात का इंतजार था वो घड़ी आ गई है। अब numerical problem of simple petty cash book देखते हैं। पहले क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो। Cash received from head cashier for petty expenses, head cashier से अमाउंट मिला उसको वन थाउजेंड, किसके लिए? ये जनवरी मंथ के लिए टू थाउजेंड नाइनटीन में, ये जैन जैन लिखा हुआ है सबके आगे। तो इसका मतलब petty cashier को वन थाउजेंड मिलते थे इम्प्रेस्ट सिस्टम के अंडर। ये बात समझ लगी। अब वो क्या कर रहा है, वो सारे ये खर्चे कर रहा है, सारे petty expenses, telephone expenses, postage expenses, cartage, travelling expenses, post office expenses या paid office expenses, post expenses, telephone bill, miscellaneous means other expenses, cartage paid. ये सारे डिफरेंट टाइप के petty expenses हैं और ये उनकी अमाउंट है। अमाउंट आपको पता होनी चाहिए कि हमने ये क्वेश्चन को नहीं क्रैम करना, हमने सिस्टम को समझना है। अमाउंट जैसे क्वेश्चन में होगी हम वो डालते चले जाएंगे जितनी भी होगी। ये क्वेश्चन दिमाग में रखना कि इतने पैसे मिले, अब ये सारे एक्सपेंसेस, इनको शो कैसे करते हैं, जब सोल्यूशन करना हो, इसको सॉल्व करना हो, how, yes let's move ahead.
तो इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले सिंपल petty cash book का हम फॉर्मेट तैयार करते हैं, वही जो मैंने बताया, cash received, cash book folio, date, particular ledger folio, voucher number, total payment. सबसे पहले फर्स्ट जनवरी को क्योंकि उसको पैसे मिले हेड कैशियर से वन थाउजेंड रुपीज टू बैंक, जरूरी नहीं है बैंक लिखना है, टू कैश, जनरली बुक्स में कैश भी होता है। और एक बात सुनो, जो कैश रिसीव्ड है स्टार्टिंग में इसके आगे टू शो करते हैं तो हम टू मानेंगे क्योंकि बुक्स में टू होता है। क्योंकि ये जो फॉर्मेट मैंने तैयार किया ये कंप्यूटराइज्ड है, तो इसमें जनरली जो आजकल टू या बाय से नहीं पता चल जाता है कि कौन सा एक्सपेंसेस है कैश रिसीव्ड और टोटल पेमेंट से कौन सा कैश रिसीव हुआ है। लेकिन इनको डिफर करने के लिए, इनका डिफरेंशिएट करने के लिए यहां पर जो कैश रिसीव है उसके आगे टू, बाकी जितने भी एक्सपेंसेस हैं इन सब के आगे हम बाय यूज करेंगे, यहां से लेके नीचे तक सब के आगे सारे एक्सपेंसेस के आगे हमने बाय शो करना है। By telephone expenses, by postage, by cartage, by travelling, by office expenses, by postage, by telephone account, okay, miscellaneous expenses, cartage, ये सारे के सारे अमाउंट हमने वही डाले जो मैंने यहाँ पीछे जो लास्ट स्लाइड थी उसमें दिखाए थे, ये यहाँ भी लिखे हैं मैंने आपकी सुविधा के लिए, सारे खर्चे कर दिए, अमाउंट पेड में यहाँ पे लिखा हमने। ओके, अब क्या करना है, इन सारे एक्सपेंसेस का टोटल किया। जब टोटल किया, for your kind information students, ये टोटल आया 780। उसको मिले कितने थे हेड कैशियर से 1000। जब हमने इसको माइनस किया तो उसका जो डिफरेंस है दैट इज 220, 220 रुपए बचे, दैट इज बैलेंस. बैलेंस को भी ऐसे ही शो करना है, बाय बैलेंस कैरी डाउन 220, जैसे हम नॉर्मल लेजर अकाउंट की बैलेंसिंग करते हैं, और दोनों साइड का टोटल 1000 लगा दिया। और यही बैलेंस नेक्स्ट पीरियड की शुरुआत में जो यहां पर क्लोजिंग है जनवरी के एंड में, फेब को ओपनिंग बैलेंस बन जाएगा। फिर वही यहां टू के साथ to balance brought down, okay, books में टू होता है तो हम टू लिखेंगे, 220 यहाँ पे ब्रॉट डाउन कर लिया। अब इम्प्रेस्ट सिस्टम के अकॉर्डिंगली उसके पास 220 तो बचे हुए थे, उसने पिछले पीरियड के दौरान 780 खर्च कर दिए, तो वो 720 रुपीज फिर हेड कैशियर से प्राप्त कर लेगा कैश रिसीव्ड में 720, वही टू बैंक और we can say to cash, generally cash होता है बुक्स में, उसको कैश फिर से मिल गया petty cashier को। That is complete simple petty cash book. समझ लगा? आराम से सोचो इसको, फॉर्मेट को दिमाग में बिठाओ, वीडियो को रोक के फिर देखो। एक बात मैं और बताता हूं, जब भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखने हो तो फुल स्क्रीन पर देखो, आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन साफ सुथरी दिखेगी।
यस Dear स्टूडेंट, अब न्यूमेरिकल प्रॉब्लम ऑफ एनालिटिकल और columnar petty cash book की बात करते हैं। उसका फॉर्मेट हमने देखा था, एक और क्वेश्चन पढ़ लो। petty cash बैलेंस 120 रुपीज, उसके पास 150 रुपए का ओपनिंग बैलेंस था जो पीछे से बचा हुआ था, मान लो दिसंबर का होगा क्योंकि जनवरी का मंथ है। Reimbursement by chief cashier through cheque, जो चीफ कैशियर था, हेड कैशियर था, उसने रीइंबर्स कर दिए, उसको पैसे वापस कर दिए जो उसने पिछले मंथ खर्च किए होंगे। उसने खर्च किए थे one hundred, one thousand three hundred fifty rupees, तेरह सौ पचास रुपए खर्च किए थे भी, वही उसको रीइंबर्स हो गए। अब सोच के देखो डियर स्टूडेंट, उसके पास इसका मतलब इस पीरियड की शुरुआत में फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज बैलेंस बन गया। अब वो इन पंद्रह सौ में से सारे महीने के खर्चे करेगा। खर्चे क्या हैं बाकी देखो वही फटाफट, postal stamps about, taxi fare pay किया सुपरवाइजर के लिए, ब्लैंक पेपर और कार्बन पेपर परचेज किए, उनकी कॉस्ट इतनी दी हुई है, इसका मतलब जो ऑफिस का पियोन था उसने एक्स्ट्रा काम किया तो उसको टिप दी, लोकल ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस जो ऑफिस के पीएन ने किए थे उसको रीइंबर्स्ड कर दिए, उसको दे दिए, मतलब तो ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस हो गए। ध्यान से सुनो क्योंकि आगे ये शीट पूरी नहीं आएगी, अब समझेंगे तो आगे आसान होगा। Paid cartage for shifting office furniture, office furniture को शिफ्ट किया तो कार्टेज का एक्सपेंसेस दिया, जो वो रेड़ा वगैरह कुछ भी किया होगा, what may be the source used. Next है rupees twenty five, not dollar, rupees twenty five spent to send a registered letter by post. पच्चीस रुपए खर्च कर दिए भी रजिस्टर्ड लेटर की रजिस्ट्री के लिए, पोस्टेज का खर्चा हो गया। The driver of the car was given not dollar, मैं फिर कह रहा हूं ये डॉलर नहीं, हम इसको रुपीस कंसिडर करेंगे क्योंकि हम इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से समझ रहे हैं। डॉलर भी तो क्या फर्क है भाई, अच्छी बात है ना, बढ़ गई कीमत, लीव it. तो ये हंसी की बात थी, अब इसको आगे बढ़ाते हैं। एक सौ पचास रुपए उसने फाइन पे किया, क्यों? क्योंकि उसके ड्राइवर ने, ऑफिस के ड्राइवर ने वायलेशन किया था ट्रैफिक रूल का, मतलब चलान काट दिया भी उसका एक सौ पचास रुपए का। Purchase memo books rupees seven seventy five, कोई परचेज्ड मेमो बुक्स परचेज की हैं सेवेंटी फाइव की, ये स्टेशनरी का आ गया। कैरिंग कॉस्ट, उसी बुक को लेके आने की जो कॉस्ट थी ट्वेंटी फाइव थी, वो खर्च किए। Paid for envelope and letter heads, लिफाफे वगैरह परचेज किए भी, डाक के लिए कुछ पोस्ट करना होगा, लेट, लेटर पैड्स होते हैं उनके लिए पेमेंट की वन फिफ्टी की। पेड फॉर रिफ्रेशमेंट, रिफ्रेशमेंट के की बात की बात ये है, समझो स्टूडेंट, ये सारे के सारे एक्सपेंसेस हैं। स्टार्टिंग में उसके पास ये वाले बैलेंस हैं दोनों, जो पहले का बैलेंस और बाकी उसने रीइंबर्स किया था। दैट इज द क्वेश्चन. अब इसको ट्रिपल कॉलम में कैसे लिखते हैं, आओ देखते हैं।
यस, जैसे मैंने आपको बताया था कि triple columncashbook में टोटल पेमेंट तक सेम टाइप के कॉलम होते हैं, तो प्रोसीजर भी सेम हुआ ना, यहां तक सेम प्रोसीजर। सबसे पहले टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, ये देखो मैंने साइड में क्वेश्चन फिर किया बट थोड़ा छोटा है, देखने में मुश्किल होगी, तभी तो मैंने पहले सारा क्वेश्चन समझाया। Petty cash बैलेंस था 150, तो 150 यहाँ पे कैश रिसीव, ये क्या है, बैलेंस है, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। और जो बाकी उसको रीइंबर्स हुए थे 1350 रुपए, सेकंड है reimbursed by chief cashier imprest system में, क्योंकि उसने 1350 खर्च किए होंगे रीइंबर्स पेटी इम्प्रेस्ट सिस्टम मैंने आपको समझाया था, तो 1350 उसको रिसीव हो गए। तो ध्यान से देखो उसके पास टोटल कैश 1500 रुपीज रिसीव हो गया। टू के साथ शो करना है, जरूरी नहीं यहाँ बैंक लिखना होता है, you can write it cash as well. Okay, next one. अब सारे के सारे जो पोस्टेज है, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस है, स्टेशनरी है, ये सारे हमने एक्सपेंसेस शो कर दिए विद बाय, सारे के सारे, यहाँ भी बाय, ओके, सारे एक्सपेंसेस लिख दिए। एक्सपेंसेस जो भी थे, जैसे पोस्टल स्टैम्प्स, पोस्टेज एक्सपेंसेस हो गए, टैक्सी फेयर ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस में डाल दिए। अगर आप टैक्सी फेयर भी लिख दोगे गलत नहीं है, it's okay. Stationery, miscellaneous expenses, miscellaneous में क्या जो टिप दी थी उसको मिसलेनियस में डाल दिया। मैंने बोला था ना कि जो खर्चा किसी में नहीं आता उसको मिसलेनियस, आप इसको टिप भी लिख सकते हो, टिप टू पियोन लिख सकते हो, पियोन को हमने टिप दी। ऐसी ये ट्वेंटी फोर्थ जन की एंट्री है, ड्राइवर ने जो चलान काटा था उसका फाइन देना पड़ा था, जो ड्राइवर का चलान काटा गया था कार का, तो उसको भी मिसलेनियस एक्सपेंसेस और we can say fine, traffic rule fine, ये लिख सकते हैं, पर लिखेंगे उनको मिसलेनियस एक्सपेंसेस में। कैसे लिखते हैं मैं बताता हूँ। स्टेशनरी, स्टेशनरी, यहाँ साफ स्टेशनरी, स्टेशनरी, ये स्टेशनरी परचेज की थी। मिसलेनियस एक्सपेंसेस और हो गए थर्टी फर्स्ट जनवरी को रिफ्रेशमेंट के लिए पे किए। मिसलेनियस क्यों मैं बताता हूँ आपको। अब हमने कॉलम बनाने हैं, जितने टाइप के एक्सपेंसेस आपको दिख रहे हैं। अब हर टाइप का कॉलम तो बन भी नहीं सकता, पांच से सात कॉलम बनाते हैं हम। पोस्टेज एंड टेलीग्राम का कॉलम हो गया, कार्टेज का हो गया, स्टेशनरी का हो गया, ट्रेवलिंग का हो गया। बाकी हमने क्या किया, मिसलेनियस या सन्ड्री, जो किसी में भी नहीं आएगा वो मिसलेनियस में डाल देंगे। अब समझ लगा, जो जो एक्सपेंसेस हमने टोटल पेमेंट में लिखा है उन सब एक्सपेंसेस को आगे उनसे रिलेटेड कॉलम में फिर लिखना है। जैसे पोस्टेज है फिफ्टी रुपीज पे किए, पोस्टेज में भी फिफ्टी आ गए। ट्रेवलिंग है हंड्रेड रुपीज पे किए तो ट्रेवलिंग में भी हंड्रेड आ गए। स्टेशनरी वन फिफ्टी तो स्टेशनरी भी वन फिफ्टी डाले। मिसलेनियस फिफ्टी तो मिसलेनियस में भी फिफ्टी। इसी तरह से सारे के सारे एक्सपेंसेस को हमने क्लासिफाइड कर दिया उसके पर्टिकुलर कॉलम में। क्लियर? अब डियर स्टूडेंट, जैसे हम पहले करते थे, हमने इन सारे एक्सपेंसेस का टोटल किया, जैसे सिंपल petty cash book में किया था, वैसे ही हम यहाँ पे टोटल करेंगे इसका। इसका टोटल करने के बाद ध्यान से देखो क्या हुआ।
इसका टोटल आया 1350, 1350 रुपए खर्च किए हैं अभी ये उसने। क्लियर। अब उसके बाद बैलेंस कितना बचा, 1500 इधर है, बैलेंसिंग करना है इसको, by balance carry down 150 rupees क्या हो गया बैलेंस। दोनों साइड का टोटल बराबर किया और सेम बैलेंस जो कैरी डाउन किया था उसको फर्स्ट फेब को हमने ब्रॉट डाउन कर लिया 150, और फिर हेड कैशियर से उसने अपने जितने पैसे खर्च किए थे 1350 रुपए फिर रिसीव कर लिए इम्प्रेस्ट सिस्टम में। ये है complete analytical columnar petty cash book. Clear हुआ? एक क्वेश्चन और करते हैं टू मेक इट कंफर्म, जल्दी जल्दी से करेंगे पर अब। Yes student, numerical problem of analytical और columnar petty cash book. Petty cash book prepare करनी है हमने, इम्प्रेस्ड अमाउंट 2000। ओके, इम्प्रेस्ड अमाउंट का मतलब समझ रहे हो, उसको एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए दो हजार रुपये मिल, दो हजार रुपये मिलते हैं petty cashier को। ये सारे के सारे एक्सपेंसेस हैं Dear students, आप इनको देख सकते हो, ये उनकी अमाउंट है, रुपीस में दी हुई है। कार्टेज पे किए, STD charges, bus fare, postage, refreshment, courier expenses, cartage, सारे एक्सपेंसेस हैं ये जितने भी हैं। जैसे ये पोस्टेज है, टेलीग्राम है, फैक्स चार्जेस हैं, बस फेयर है, स्टेशनरी है, टैक्सी फेयर है, ये हम ट्रैवलिंग में डाल देंगे। रिफ्रेशमेंट है, अगर नहीं बना तो मिसलेनियस में डाल देंगे। टेलीग्राम है, पोस्टेज स्टैम्प्स है, रिपेयर ऑफ फर्नीचर है, लॉन्ड्री एक्सपेंसेस मतलब कपड़े वगैरह धुलवाए होंगे, मिसलेनियस एक्सपेंसेस, ये सारे खर्चे हैं। ट्रिपल कॉलम कैसे बने, फॉर्मेट आपको पता है, यहां तक भी आपको पता है। सिंपल petty cash book में सबसे पहले टू कैश, उसको मिले पैसे, मैंने बोला था टू कैश या बैंक लिख सकते हैं, बैंक के थ्रू भी आ सकता है उसके पास पेमेंट। उसने कैश पेमेंट रिसीव की हेड कैशियर से 2000 अमाउंट रिसीव्ड में आ गया। कैश रिसीव्ड या अमाउंट रिसीव्ड एक ही बात होती है। अब उसके बाद फर्स्ट जनवरी से लेके थर्टी फर्स्ट जनवरी तक ये सारे के सारे एक्सपेंसेस विद बाय लिख दिए हमने, जैसे मैंने बताया था बाय बाय करके सारे एक्सपेंसेस लिख दिए, टोटल पेमेंट लिख दी हर एक्सपेंसेस की जैसे इस क्वेश्चन में दी गई है। मैंने लास्ट स्लाइड में आपको क्वेश्चन दिखाया था, ये सारे अमाउंट हमने यहाँ पे लिख दिए टोटल पेमेंट में। ओके, अब इन अमाउंट को क्लासिफाइड करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे है कार्टेज, तो हमने कॉलम बनाया, ध्यान देखो, पोस्टेज का, टेलीफोन का, कन्वेंस का जो बस फेयर वगैरह होते हैं, स्टेशनरी का। अब कार्टेज का कोई है नहीं, अब बना भी सकते हो, ये नहीं कि हमने ऐसे करना, यहाँ एक कॉलम कार्टेज का बना सकते हो एग्जाम में। हमने मिसलेनियस का बनाया, मिसलेनियस का तो बनाना ही बनाना है, सन्ड्री या मिसलेनियस एक ही बात होती है, और खर्चे। जब हमने कार्टेज का नहीं बनाया था मिसलेनियस में फिफ्टी रुपीज लिख दिए। पर एक बात ध्यान रखो, जो भी एक्सपेंस है वो किसी ना किसी कॉलम में आएगा, किसी में नहीं आ रहा, वो हमें लग रहा है ये तो कोई कॉलम ही नहीं बना इसका, तो हम उसको मिसलेनियस में डाल देंगे। जैसे यहाँ पे था एसटीडी चार्जेस, टेलीफोन में डाल दिया, बस फेयर कन्वेंस में डाल दिया, रिफ्रेशमेंट मिसलेनियस में चला गया, कोरियर चार्जेस पोस्ट से रिलेटेड है थर्टी रुपीज पोस्टेज में आ गया, रिफ्रेशमेंट फिर मिसलेनियस में, कार्टेज नहीं बना था तो मिसलेनियस में, टैक्सी फेयर कन्वेंस में, स्टेशनरी स्टेशनरी में आ गई, बस फेयर फिर हमने कन्वेंस में डाल दिया।
फैक्स चार्जेस, टेलीफोन वगैरह एक्सपेंसेस में, टेलीग्राम, टेलीफोन के एक्सपेंसेस में, पोस्टेज, पोस्टेज वाले में आगे, रिपेयर मिसलेनियस में, लॉन्ड्री, लॉन्ड्री एक्सपेंसेस मिसलेनियस में, मिसलेनियस एक्सपेंसेस तो मिसलेनियस में आएंगे, इन सब का टोटल किया, इन एक्सपेंसेस का टोटल किया, एक्सपेंसेस का टोटल आ गया 1065। अमाउंट कितना रिसीव किया था 2000, तो बैलेंस कितना बना 935। बाय बैलेंस कैरी डाउन, वही बैलेंस हमने ब्रॉट डाउन कर लिया, और जितना पैसा खर्च किया था हेड कैशियर से फिर उसको मिल जाएगा, रीइम्बर्स कर देगा हेड कैशियर उनको। कितने खर्च किए थे, 9 खर्च किए थे 1065, फिर उनके पास 1065 रिसीव हो गए, 935 उनके पास बैलेंस था। दोबारा petty cashier के पास ध्यान से सोचो 2000 रुपये फिर बन गए। क्लियर? एक बात और बहुत इंपॉर्टेंट, ये जो कॉलम है ना जितने भी हमने बनाए हैं, इन सब का टोटल भी उतना ही आएगा जितना टोटल पेमेंट का है। आप सोच रहे हो ये भी कोई बात जरूरी है भी क्रॉस चेकिंग के लिए बतानी है, आप इनका भी टोटल करके देख लेना, इनका भी कि हमने कहीं टोटल तो नहीं गलत कर दिया। ये क्रॉस चेकिंग हो जाती है ऐसे, क्योंकि ये बराबर क्यों आएंगे, क्योंकि जितने भी टोटल पेमेंट डाली है वो किसी ना किसी कॉलम में है, तो इनका टोटल भी इस टोटल के बराबर आता है हमेशा। Okay, yes student, I think the whole concept is clear. जो petty cash book है, अगर इसके कॉलम क्लियर है, सिस्टम क्लियर है, टेक्निक कौन सी अडॉप्ट करनी है, इट्स वेरी इजी। अदरवाइज ये प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। इम्प्रेस्ड पेटी सिस्टम जो है उसको समझना होगा। और इस चैनल पर आपको बता दूं, कॉमर्स सब्जेक्ट से related accountancy, economics, fundamental of e business और बहुत से मोटिवेशनल वीडियो ऑलरेडी हैं, बहुत से आते रहेंगे। सभी वीडियोस को देखें, कंप्लीट देखें और फुल स्क्रीन करके देखें। एंड इंतजार कीजिए कुछ और वीडियोस का। Thank you very much.